भारत के पूर्व बैडमिंटन कोच विमल कुमार को टोक्यो ओलंपिक 2020 के एक साल तक स्थगित होने में भारतिये बैडमिंटन खिलाडियों के लिए फायदान रजर आ रहा है क्योंकि इससे उन्हें तैयारी का बेहतर मौका मिलेगा महामारी के कारण बैडमिंटन वर्ड फेडरेशन ने विश्व रैंकिंग को फ्रीज कर दिया था और इसके सर्किट को भी निलंबित कर दिया टोक्यो ओलंपिक्स थगित होने के साथ बीड़ी एफ ओलंपिक क्वालिफिकेशन प्रक्रिया पर पुनर विचार करेगा हाला कि विश्व रैंकिंग को फ्रीज करने का परिणाम ओलंपिक क्वालिफाई पर लागू नहीं होता है